नमस्कार दोस्तों मैं राज की सोर आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ जैसे की छट के उपर लहरिया टायल लगाते हैं हमारे युपी बिहर में जैसे की कमरे में इड का सोलिंग होता है पहले उसके उपर फास डलता है तो कई जोगे मिस्तिरी भाई हमारे होते हैं जो सिधा सिधा लगा देते हैं लेकिन वो उसमें थोड़ा क्रेक आने का चांस होता है तो सिधा सिधा ना लगा कर मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ जैसे की लहरिया लहरिया क्या होता है उसमें मतलब क्रेक आने का चा यहां बना हुआ है और यहां बना हुआ है और एक किनारे पर है तो इसको बहुत बढ़िया तरीका से कैसे चाल बना जाएगा तो यहां बना हुआ है तो इसके बाद लगा जाता है और यहां पर यहां पर यहां पर बांग लिए हैं मतलब मान लिजए कि आप कमरे में लगा रहा है तो चार अपसे आपको हस्या बांगना पड़ेगा उसके बाद लगाएं तो सबसे पहले इसका चाल कैसे बनाते हैं तो यहाँ पर हम ऐसे रखेंगे दूसरा जो होगा हमारा यहाँ होगा यह जो हम लगाए है इसी में बिलकुल मिलाक रखना है WITH फंठी को भी यूज कर सकते हैं मिला सकते हैं फंटी से और एक यहां पर ऐसे और थोड़ा-थोड़ा इसे ग्याइप राखेंगे मतलब कि जो घुरोटिंग करें तो इसमें अची तरह से मसाला घुव जाए अभी जाके हमारा यह मजबूत होगा और दूसरा होगा हम ऐसे राख देंगे कि यहां पर और यहां पर ऐसे राखेंगे तो हमारा जैसे कि देख सकते हैं कितना बड़ी तरीका से चाल बन गया ऐसे ही हम लगाते चले जाएंगे आगे को और यह जो हमारा गेर चुटा है में हम चाल बानके दिखांगे कैसे बानेंगे और यह जो हमारा छुटा हुआ है इसमें आधा बाहलेंगे की आहिंए हमारा अच्छी तरीक है से गार sleepy आई यह बिर्फुल अच्छी तरीके से ऐसे कोई जग यह चार चार का भी होता है लेकिन मैं तीन को आप लोगों को दिखा रहा हूं जो आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जा कितना बढ़िया तरीका से में घारा विशा रहा हूं ऐसे आप लोगों कोई विशाना है और फिर हम ऐसे ऐसे लगाते चले जाएंगे जैसे कि देख सकते हैं और एक यहां पर ऐसे रखेंगे फिर और फिर हमारा यह मतलब कि आधा आधा इधर चूपता जाएगा और इधर इधर आधा जो होगा इसे हम फिर चाल बनाएंगे सिंपली तरीका है आप जहां मर्जी लगा दीजिए इसको ऐसे बिल्कुल अच्छा होगा और यही मैं बताना चाहूंगा जैसे मान लिजीए दस बैज दस का कमरा है तो अगर मान लिजीए इध का आप शोलिंग करा रहे हैं तो उसने तीन सो पंदरा से दस से पंदरा टायल लगेगा आपका चाहिए इध हो चाहिए टायल हो उसी साफ से जितना आपका होगा उसी साफ से आप मदल डिवाइज कर सकते हैं बिल्कुल इसली और सिंप्ली तरीका है बिल्कुल अच्छा से यह लगेगा और हलका हलका इसको ठोकते जाएंगे रखते जाएंगे हरे की भी हलका हलका गैस रखेंगे जगे है इसमें ऐसे आधा भर देंगे और यह जो आगे वाला है इसमें हमारा चाल फंसता जाएगा और यह जो पीछे वाला है इसमें आधा भर देंगे बिल्कुल बराबर भरना है यह वाला जो हम लगाये हुए इसमें मिलाके पहले भी हम तीन का बाने हुए थे और दूसरा पारी में भी हम तीन काई बानके दिखा रहा है यह मतला इसे जोर कैसे फसाना है तो सबसे पहले यहां जो यह हम रखे हुए थे यहां पर इसमें मिलाके रखेंगे और दूसरा जो टायल होगा हम ऐसे घुमा देंगे यहां पर फिर हम अधात इसमें रख देंगे यहां पर हमरा ऐसे ही चाल बनता जाएगा अच्छे तरीके से और दूसरा जो फिर टायल होगा इसी मुह में मिलाके ऐसे हम रख देंगे यहां पर फिर हम एक यहां टायल रखेंगे ऐसे किनारे का भी द्यान रखना है और सूथ का भी द्यान रखना है यह वाला और हरे की मतलब की बिलकुल बराबर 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 गैप भी छड़ना है पाइजा केगे हम लोग मसाले से भी लगाते हैं लेकिन यहां पर वैसे नहीं है यहां हम इसी के जो घारा होता है उसी से लगा रहा है आसे बढ़िया तरीका है यह कई जोगे होता है जो सिधा सिधा लगता है तो सिधा सिधा ना लगा कि यह चाल लगा है बहुत अच्छा तरीका होगा तो ऐसे ही लगता है तो आसा करता हूँ कि आप लोग वीडियो अस्तमा जा गया होगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सस्क्राइब जरूर करें झालस ऑड़ है मत जरूर को दो सिधा स्क्राइब खु्तर्प साथ रगता है पालसे हैं लगता है